सब्सक्राइब कीजिए सिंपल एंड इजी क्लासेस को और स्टडी से जुड़ी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाइए।
Hello viewers, welcome to simple and easy classes. आज की वीडियो महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड विश्वविद्यालय बरेली से जुड़ी हुई है। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि अगर आप एलएलबी में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर आप Bped में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए भी बहुत खास होने वाली है। साथ ही साथ जो स्टूडेंट्स Msc Microbiology में एडमिशन लेना चाहते हैं, वीडियो उनके लिए भी बहुत खास होने वाली है। साथ ही साथ ये वीडियो MPhil हिस्ट्री में जो स्टूडेंट्स एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए भी बहुत खास होने वाली है। रोहिलखंड विश्वविद्यालय द्वारा तीन बड़े नोटिस जारी किए गए हैं जिसमें इन सभी स्टूडेंट्स के बारे में जानकारी दी गई है। वो सभी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक देखें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं Msc Microbiology counselling schedule के बारे में। यहाँ आप देख सकते हैं कि ये Msc Microbiology का काउंसलिंग शेड्यूल जारी किया गया है। आपको 21 तारीख को अपनी काउंसलिंग के लिए जाना है, 21/11/2020। यहाँ वेन्यू देख सकते हैं कि आपको कहाँ जाना है। Sports indoor stadium, table tennis hall, MjpruPG campus Bareilly. और आपकी जो मेरिट जारी की गई है वो मेरिट है ओपन रैंक ऑल, यानी कि यहाँ जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो सभी जा सकते हैं। कोई रैंकिंग जारी नहीं की गई है कि इतने रैंक से इतनी रैंक तक सभी ऑल स्टूडेंट्स काउंसलिंग के लिए जा सकते हैं। और रिपोर्टिंग टाइम आपका है रैंक वाइज दो बजे, मतलब जैसे कि एक से लेकर सौ तक है तो उनकी पहले काउंसलिंग होगी, फिर सौ से लेकर दो सौ तक बाद में काउंसलिंग होगी। तो इस तरह से करके आपको रैंक वाइज दो बजे वहाँ पर रिपोर्ट करना है। अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपको अपने साथ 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 क्या ले लेकर जाना है। आपको अपनी जितनी भी मार्कशीट्स हैं वो सभी मार्कशीट्स अपने साथ लेकर जानी है, और ओरिजिनल भी और ज़ेरॉक्स भी, फ़ोटो स्टेट भी। साथ ही साथ अगर आपके पास आपका जाति प्रमाण पत्र है तो आप अपना जाति प्रमाण पत्र ज़रूर लेकर जाएं, ओरिजिनल भी और फ़ोटो स्टेट भी, जिसमें creamy layer sorry non creamy layer का उल्लेख हो। और अगर नॉन क्रीमी लेयर का उल्लेख नहीं है तो आपको अपने माता पिता या किसी भी अभिभावक का आय प्रमाण आय प्रमाण पत्र साथ लेकर जाना है। साथ ही साथ अगर आप ई डब्ल्यू एस के स्टूडेंट्स हैं तो आपको अपना ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट लेकर जाना है, मूल मतलब ओरिजिनल भी और फोटो स्टेट भी। साथ ही साथ अगर आपको कोई आरक्षण मिलता है तो आपको अपना आरक्षण का सर्टिफिकेट भी लेकर जाना है। आपको अगर डिफेंस कोटा का लाभ चाहिए तो आपको अपना डिफेंस पर्सनल सर्टिफिकेट लेकर जाना है जो ऑफिसर कमांडेंट से बना हुआ हो। आपको यहाँ तीन सौ रुपये का बैंक ड्राफ्ट बनवा कर लेकर जाना है जो कि वित्त अधिकारी महात्मा ज्योतिबा फूले रोहिलखंड विश्वविद्यालय के नाम से बना हुआ हो। और आपकी जो इंटरनेट की मार्कशीट है, बीएससी तृतीय वर्ष की जो मार्कशीट है आपकी, वो एग्जामिनेशन कंट्रोलर के द्वारा वेरीफाइड होनी चाहिए। और आपको मास्क, सैनिटाइज़र और पानी की बोतल ले जाना भी कंपलसरी है। अब हम बात कर लेते हैं Bped और एलएलबी के स्टूडेंट्स के लिए। यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पीजी यानी कि परास्नातक में आने वाले सभी कोर्सेज, एलएलबी और Bped सभी कोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। विश्वविद्यालय से संबद्ध राजकीय अनुदानित स्ववित्त पोषित महाविद्यालयों में वर्ष 2020 में परास्नातक स्तर के संस्थागत प्रवेश एवं ऐसे प्रवेश जिनमें प्रवेश हेतु अहंता स्नातक उत्तीर्ण होना अनिवार्य है, प्रवेश परीक्षा के माध्यम से होने वाले प्रवेश को छोड़कर एमए, Msc प्रवेश परीक्षा को छोड़कर एमकॉम, एलएलबी त्रिवर्षीय Bped में ऑनलाइन प्रवेश सुनिश्चित करने की तिथि कुलपति महोदय के निर्देशानुसार निम्नानुसार विस्तारित की गई है। परास्नातक पाठ्यक्रमों में प्रवेश हेतु महाविद्यालयों द्वारा मेरिट तैयार कर प्रवेश लेने एवं ऑनलाइन पोर्टल पर प्रवेश सुनिश्चित करने की अवधि सात ग्यारह दो हज़ार बीस से चौबीस ग्यारह दो हज़ार बीस रखी गई है। आपको बता दिया जाता है कि पहले पंजीकरण के बाद अंक संशोधन के लिए दो से छः तारीख तक का समय दिया गया था, लेकिन बहुत से स्टूडेंट्स ने अपने मार्क्स को संशोधित नहीं किया गया है। इसीलिए महाविद्यालयों को सूचित किया गया है कि कोई भी स्टूडेंट जब वहाँ एडमिशन लेने के लिए आता है और उसके मार्क्स में कोई भी त्रुटि निकलती है, यानी कोई भी एरर निकलता है, तो महाविद्यालय अपने लॉगिन में उपलब्ध एडिट मार्क्स के ऑप्शन में उनके अंक को संशोधित कर देता है। तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके अंक संशोधित नहीं हुए हैं तो जब आप एडमिशन लेने के लिए जाएंगे तो आपकी जो कॉलेज या इंस्टीट्यूट होगा वही एडिट मार्क्स के ऑप्शन से आपके मार्क्स को संशोधित कर देगा। यहाँ आपको डेट बता दी गई है, सात से चौबीस नवंबर के बीच आप एडमिशन ले सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी MPhil हिस्ट्री के स्टूडेंट्स के बारे में। आप यहाँ MPhil हिस्ट्री के स्टूडेंट्स की सूची देख सकते हैं कि यहाँ कौन-कौन से स्टूडेंट्स को चुना गया है। सामान्य वर्ग में यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ स्टूडेंट्स को चुना गया है। यहाँ उनके नाम दिए गए हैं, उनके फादर्स नेम दिए गए हैं। आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके अपना नाम देख सकते हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग में आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर स्टूडेंट्स हैं और उनके फादर्स नेम दिए हुए हैं। अनुसूचित जाति और जनजाति में यहाँ थ्री स्टूडेंट्स दिए गए हैं और उनके नेम्स दिए गए हैं। उपयुक्त सभी चयनित MPhil छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि दिनांक तेईस ग्यारह दो हज़ार बीस को समय प्रातः ग्यारह बजे समस्त शैक्षणिक मूल प्रमाण पत्रों के साथ साक्षात्कार हेतु विभाग में उपस्थित हो। अगर आपको इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching my video.